बिसम्मिल्लारख्माराहिम आनलाइन क्लासेज में मुशामदेद करते हैं आपको एप्टेट इंस्टिट्यूट आप आई टी पिशावाई तरफ से आई सीटी सब्जेट है जो हम डिस्कस कर रहे हैं और इस आई सीटी के अंदर हम जो है चेप्टर नंबर टू पढ़ रहे ह यहां में स्टार्ट किया हुआ है और इस ऊंक्रू नंबर टू के अंदर हमने क्वेस्शन नंबर सैवन जो है वह हम डिसकस कर रहे ह ilsक्ते हैं और अभी तक सिर्फ एक डिवाईश जो है उसके बारे में पढ़ा है और वह हमारे पास है और हम मानीटर के बारे में पढ़ चाहिए और किस तरह काम करता है और हमें किस तरह ज Fer Index आ फुर्ड पर्रोड TWO टाइपस के हुटे हैं ऐक हुआ इंहारे मैं नुप फैले इंहारे नाकर वरगे जैugen फैंटर परजके तो कि मेरे पास किया है फोरे नहिंट फिजू ही के एक को इंपक्रिंटर कहा दूसरा हमारे पास क्या है नान इंपक्ट प्रिंटर दोने में क्या डिफरेंस है इंपक्ट प्रिंटर हमारे पास वो प्रिंटर होता है जिसमें जो है जब वो प्रिंटिंग करता है तो उसमें से साउंड जनरेट होती है आवाज जनरेट होती है आवाज आती है क्यों कि वो पता दिये कि वो क्यों कि वो जो है वो डारेक्ट पेपर को टैच नहीं करता है तो आज हम यह impact और non-impact printers के बारे में डिसकेस करेंगे पेपर में एक्जैम में यह question भी आ चुका है कि impact printer और non-impact printer जी है इन दोनों में difference किया है या printers और impact printer और non-impact printer को क्या करें एक्स्प्लेंट यह है impact printer और non-impact printer यह दो हमारे पास ट्राइप के जहें हो क्या है printers है और इनका काम क्या होता है कि यह जो है किस तरह जो है जो है impact printer जिसे में आपको डिफेंस बता दिये कि impact printer और non-impact printer जो है तो दोनों में difference किया है तो impact printer को impact printer क्यों कहते है निकाज that produce sound during printing process और non-impact printer वो printer होता है जो हमें जो है वो क्या करता है जो जो है जिसमें से आवाज generate नहीं होती ठीग है क्योंकि वो direct paper को touch नहीं करता ठीग हो गया तो हमारे पास जो है दो किसम की printers है वन इस impact printer और वन इस non-impact printer किसम की आप एफ लगफलावन फ्सीम करते है वारे वारे जो किसम वोघए जीगे उन ईती क है आवा नहीं है कि वो ए अब अमर्य पार सबसे पेले है नान इंपेक्ट फिंटर ए रोड्यूस ग्रेक्टर विदा उट्रैकिंग डिवा इविद विदा नान इंपेक्ट पिंटर सॉरीण पर इंपेक्ट के बारे में है पहले impact printer के बारे में हमने discuss करना है impact printer works like a typewriter कहता है impact printer जो वो typewriter की तरह काम करता है क्या मतलब इसका यह प्रिंट्स character are images by striking a print hammer are wheel against an inked ribbon देखें जो पुराने जमने के जो typewriter थे तो typewriter के अंदर भी basically क्या होता है ribbon लगा होता है और उसकी keys hard होती हैं सक्त होती है जोर से आप उसको press करेंगे तो ribbon के आगे page लगा होता है और इस page पे फिर प्रिंटिंग की जाती है तो impact printer जो है typewriter की तरह काम करता है अब typewriter में देखें क्या होता है एक एक character को print किया जाता है प्रिंटर क्रेंटर प्रिंटर प्रिंटर करेंगे प्रिंटर आप आपने ABC लिखना है या आपने लफ्स computer type करना है तो computer एक साथ जो है वो आप C अलग type करेंगे फिर O, M, P, U, T, U, R एक एक character आप टाइप करेंगे तो आपके प्रिंटर प्रिंटर के हैं एक को dot matrix printer का जाता है और एक Deasy Wheel printers है ठीक है इसमें दोनों में जो है जो आपको picture यहां पर नजर आ रही है तो यह जो आपको नजर आ रहा है जो आपके पास है इस इस डॉट मैटिक्स प्रिंटर और यह जो प्रिंटर है इसको कहा जाता है डेजी वील प्रिंटर अब डॉट मैटिक्स प्रिंटर जो है और डेजी वील प्रिंटर में फर्क क्या है यह दोनों जो है हमारे इंपक्ट प्रिंटर की केटिगरी में आते हैं अब इसमें होता और उस head के अंदर क्या होती है इसका एक mechanical एक जो है आपके पास जो है इस पे device इसका head होता है उसको head कहते है और उस head के अंदर क्या होती है उसके अंदर pins होती है head होता है और head के अंदर हमारे पास क्या है पेंज होती है अब पिंस वेरी करती है नमबर आप पिंस हो वेरी करती है उसमें नाइन पिंस भी होता है 9-pin printer भी है 16-pin भी है और 24 भी है ये तीन किसम के जैब पिंस उसके अंदर हेट के अंदर हो तेन 9-pin है 16-pin है और 24-फिंस होती है जितने नबर आप प्रिंटिंग क्वालिटी अच्छी होगी। जिसके अंदर हैड होता है। उस हैड के आगे क्या लगा होता है। उस हैड के आगे रिबन होता है। इसको रिबन कहते हैं। इमारे पस रिबन होती है। इस रिबन के अंदर इसकी इंक होती है। जितने आप प्रिंट आउट ज्यादा नहीं काते जाएंगे, रिबन क्या होता जाएगा, इसके इंग क्या होते जाएगी, खतम होती जाएगी, जितना आप प्रिंटर कम इसके माल करेंगे, जारी बाते उस रिबन की इंग काम होगी, जितना ज्यादा प्रिंटिंग करेंगी, उतने क्या है यह डॉट मैटिक्स प्रिंटर है इसको डॉट मैटिक्स क्यों कहते हैं पिकास इसका जो प्रिंट आउट है वो डॉट्स की मदद से यह वो पेपर पे प्रिंट होकर आता है इसको डॉट्स कहते हैं वो डॉट्स क्यों होते हैं क्यों कि इसके अंदर हैड होता है उस ह दूसरी बात क्या दूसरी बात यह है कि यह जो प्रिंटर है इसकी जो इंक है उसको रिबन का जाता है इन पॉइंट्स को याद रखें ठीक है डॉट मैटर्स के जो प्रिंटर है डॉट मैटर्स प्रिंटर की जो इंक होती उसको रिबन क्याता है जितना जब प्रिंटिंग करेंगे और इसमें फुरांद भी को सपाने बार माला प्रिंटर प्रिंटर कोई दूसरा है कि यह lesia doubt institut इसे बड़े साइस में वो बड़े साइस का प्रिंटर भी मौझूद होता है लेकिन वह बहुत कम लोग उसकतने जाद तर एटी कालम प्रिंटर जो इसको उस्ट किया जाता है तीसरी बात क्या है जो सबसे इंपॉर्टन चीज वो यह है कि यह जो प्रिंटर है इसको हम इस प्रिंटर के मजब से ग्रैफिक्स प्रिंट नहीं कर सकता है लेकर पिक्शर करने से क्या होगा कि आपके हैट है उसकी जो फिल्ट के हम जो जैंगी तो और फिल्ट पीजिवी आप इस तरह प्रिंट हो कर आएगा मैं यहां पर कुछ करता हूं कि आपको समझ आजए बिसाल के तब पर वह आप लिख रहे हैं तो वह इस तरह जो है वह प्रिंट होकर आ रहा है यहां सब्सक्रांद आनतों परका सब्सक्रां, ऑब भीयां में इन इसे प्रेंटर्स तरमें को सिएशन का। इस वाई से इस printer जो है इसको यूज़ता है किस के लिए कि आप इस printer को यूज़ करेंगे इस मकसद के लिए in order to print the text only ग्राफिक्स प्रिंट कर सकता है कि मैं वी को कहा ना कि ग्राफिक्स प्रिंट करने से निफसान क्या होगा आपका head जो है उसकी जो पिंस है वो damage हो जाए और जब head की जो pins है वो damage हो गई फिर आपके जो characters है टेक्स्ट है वो भी आधि-ख़णे print होंकर आएंगे ठीक है वो भी आधि-ख़णे text गेए इस तरह पिंस हो कराएंगे उसका मदल वे कि यहां की जो pins है वो damage हो गई है इस वज़से हम push करते हैं कि इस printer को use करें क्या text print करने करें दूसरी बात और important है कि जो ink होती हो किसमे होती है उसको ribbon दा जाता है ठीक हो गया और होता क्या है इसके अंदर head होता है उस head के अंदर pins लगी होती है वो pins vary करती है 9 pin, 16 pin, 24 pin जितनी नमबरा pin ज्यादा होंगी उतना printing की quality क्या होगी अच्छी होगी ठीक है और दूसरी यह है कि इसको text printer कर जाता है और सबसे बड़े जो इसमें डिस advantage यह भी है कि यह जह है वो क्या करता है यह character printer कराता है एक एक character को print करता है और इसमें से आवाज भी आती है जिब यह printing कर रहा होता है चुँकि impact printer को touch कर रहा होता है ठीक हो गया इन चीज़ों को अपने जहन में याद रखें कि क्या है अब इसके बारे में देखें क्या है produce printed images with tinny pins on a print head strikes on ink ribbon ठीक है इसके क्या मतलब है मैं इसके आपको कहा कि इसके अंदर एक head होता है उस head के अंदर क्या होती है pins होती है ठीक है वो pins strike करती है किस पे ribbon पेज इसके अंदर रिंक होती है उसका कि paper होता है और page पे वो चीज जो है में dots की मतलब से print होकर आता है that is called dot matrix printer के पास भी है dots की सुरत में आपको characters और ग्राफिक्स प्रेंट करके बतलता है ठीक है dot matrix printer जो है 9 और 24 प्रेंट के दर्म्यान होता है 9 पिन भी है 16 पिन भी है और 24 पिन भी है ठीक है higher number of pins print more dots that produce higher quality इतने number of pins ज्यादा होंगी इतने printing quality अच्छी होगी ठीक है फिर इसमें जो है इसकी speed क्या होती है तो जो cheaper है यानि जो सस्ते dot matrix printer है वो क्या करते हैं वो 100 to 150 dpi है 100 to 150 dots per inch उनकी क्या है print quality है ठीक है और उनकी speed क्या होती है 200 to 300 characters per minute 200 से 300 characters तक वो एक मिनिट के अंदर इसके मुकाबने में जो दुस्ते मारे पास गया है उमारे पास गया है उसकी जो speed है जो अच्छे expensive printers है उनकी जो dpi यावो 300 है और speed यावो 1000 to 3000 characters per minute है 1000 से 3000 characters per minute जो क्या करते हैं print कर सकते हैं अब second जो impact printer है हमारे पास है Daisy wheel printers जो second category हमारे पास आती है वो है Daisy wheel printer ठीक है यह भी similar type of typewriter की तरह का printer है ठीक है इनकी जो printing quality है print out है as compared to dot matrix printer वो क्या है वो अच्छी है ठीक है dot matrix के मुकाबने इसके जो printing quality है वो excellent है बैतर है ज्याद अच्छे जो है output हमें देता है ठीक है यह work just like the typewriter typewriter की तरह काम करता है hammer होता है and a wheel to print something on paper hammer basically hammer तो है लेकर hammer paper पे stride करता है इसके अंदर भी ribbon होता है और जो है वो एक wheel होता है जिस पे वो characters जो भी इसके आगे जो भी character आता है वो paper पे print कर के आपको बताता है ठीक है क्या difference किया है है बहुत ज़्यादा इस में से यह क्या होती है sound generate होती है आवाज इसमें से बहुत तेज आती है इसके विज़ाद से यह printer इसने ज़्यादा popular नहीं है मशहूर नहीं है used to नहीं है as compared to dark matrix ठीक है जातर जो यह हो dark matrix printer आपको अगर impact printer में मिलेगा तो यह printer ज़्यादा जो है वो used to है ठीक हो गया बस नहीं है यह नहीं next हमारे पास जो आज़ता है वो हमारे पास क्या है impact printers non impact printers non impact printer में आपको अगता है था कि non impact printer और impact printer में अगर आप से कोई पूचे कि क्या difference है तो आप एक line के अंदर उसको answer देंगे क्या impact printer जो है वो क्या करते हैं paper को direct touch करते हैं और non impact printer जो paper को touch नहीं करते हैं ठीक है इस वससे वो sure भी नहीं करते sound भी generate नहीं करते that is why they are called non impact printers ठीक है अब non impact printer को non impact printer प्रिंटर यूं कहा जाता है produce character without striking device on the paper यह यह पेपर यह डिवाइस यह प्रिंटर डारेक्ट पेपर को touch नहीं करते हैं ठीक है इस वससे इसको क्या करते हैं non impact printer करते हैं they are much quieter than impact printer impact printer के मकाबले में बहुत खामोश होते हैं आवाज generate नहीं होती during printing process ठीक है और इसमें जो हमारे पास फिर दो ज्यादा popular है मिशूर है एक laser printer हमारे पास है non impact printer की category में आते हैं ठीक हो गया ओके यह यह याद रिखें दुनिया के अंदर सबसे popular जो company है जो क्या बनाती है जो printers बनाती है वो HP company है HP company का जहां पर भी आपके पास नाम आ जाया है HP stands for hablet paper ठीक है HP company जो है मारे पास क्या करते हैं वो printers बनाती है HP company हमारे पास भी है वो क्या है HP HP company हमारे पास भी हो Hevlett Packard HP small letters में लिखा जाता है Hevlett Packard यह company का नाम है जो क्या बनाते हैं दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा popular है मशूर है किस वज़से printers बनाने के वज़से HP का नाम कहीं कि आजका तो यह वो भी बना रहे हैं laptop computer भी बना रहे हैं बट यह origin start इनका क्या था वो printers था printers जो हिनोंने इससे start लिया था यह printers यह बनाते थे और इसको भी बना रहे हैं हैं कि अंदर सबसे popular मशूर है HP company के है अब यह तीन चीज़ यहाद रखें क्या dot matrix printer की इंक किस में होती है तो dot matrix printer की जो इंक है उसको ribbon का जाता है ठीक है मैं बता रहा हूं यह अपनी यहाद रखें ठीक है dot matrix printer की जो इंक है dot matrix उसको ribbon का जाता है ठीक हो यहाद dot matrix printer की जो इंक है उसको हम क्या कहते हैं उसको ribbon के ठीक हो यहाद जोसरा हमारे पास क्या है जो non impact printer में laser printer है laser printer और फिर ink jet printers ठीक है पहले ink jet printer बता रहे तो ink jet printer जो है इसकी जो ink है उसको कहते हैं क्या cartridge ink jet printer जो इंक को क्या कहते है cartridge कहते है इसको क्या करते हैं इसको कार्ट्रिज कर दिया है इंग्जन प्रिंटर की जो इंग है इसको क्या करते हैं इसको कार्ट्रिज कर दिया है और जो डॉट मैट यह जो आपके लेजर प्रिंटर है इसकी जो इंग है उसको क्या कर जाता है उसको जो है वो डोनल कर जाता है तो चाहएं आ जान बैजह है कहता apex, ठूर्टिबेबन जान चाहो dernier, ठूर्टिक्स में तूर्टिबन में वहानिती तूर्टिक्स है भैकटीश क्या ओकिभता हैं जो है आपकी एंग जेट में यूस्ट होती है और टोनर जो है वह आपका लेजर प्रिंटर के अंदर यूस्ट होता है अब quality wise सबसे best quality का printer कौन सा है तो याद रिखे सबसे best quality का printer हमारे पास कौन सा है वो laser printer है laser printer जो है वो सबसे best quality है X plus graphics दोनों चीज़े print कर सकता है और तो जब अस तरीके से इसका print out नियुक्त प्लस graphics लगार ने प्रिंट कर सकते हैं फिरक में इसके दरे से अगर अच्छे तरीके से इस वहाइड से सबसे best हमारे पास क्या है वो क्या है वो हमारे पास जो है कि हमारे पास चुर्श है वो laser printer है शेकेंड नमब को हमारे पास फिर एक्जेट प्रिंटर है यह भी टेक्सपैस्ट ग्रैफिक प्रिंटर है टेक्स पी इसमें प्राइए इसमें पिर क्या होता है क्यों है इसमें ऐश है color भी है और black & white भी है color अगर आपके पास है नीट गोजारी प्रेंटर होगा तो आफ दारी बात है आपकें आपके प्रता है नमपरिंवार है तौक है का ज अब इस तरह आपके पौस फिर ऐत्ली डंक एक्सपेशिए है और क्वालिटी बेर प्रिंटर्स हैं कर दो देख सेङा हैं लेकिन क्वालिटी वाइस यह अच्छी है ठीक है उ है खालिटी जो चाहिए खालिटी प्रींटाउट करते हैं भुक के title पेज बैनर वगार ओगाई है इस तरह के और चीजे और चेज़ इसको compost करते हैं computer पर पर उसका print out निकला जाता है। दो print out हम जिएक पर किसके जीर से निकाला है? laser printer के जिरी से निकाला है। ठीक है? तो laser printer इसको desktop publishing पर जाता है, laser printer वर्स आंदर principles आफ ही photocopie यह फोटोकापियर के किएक व्यक्ति सुन्व के काम करता है। इस जिस्ता होता है कि एक साइट से प्रेंड लगाते हैं इन बटन दबाते हैं के जरे से powder form में होती है ठीक है और फास्ट भी है इसमें टेक्स ग्रैफिक प्रिंट कर सकते हैं color printer available in dot as well as laser printer के नदर अब तीसरा तो हमारे पास है inkjet printer यह क्या करता है यह हमारे लिए प्रिंट करता है character and graphics कर्टर भी प्रिंट करता है graphics प्रिंट करता है तस्वीरें भी प्रिंट कर सकता है ठीक है by spraying tiny drops of liquid ink on paper वी जो इसके जो वह ना cartridge है इस cartridge के start में चोटा सा यहां पर एक भूल होता है और इसके जो ink होती है वो liquid form में होती है और वो जिस तरह किसी चीज को और spray paint करते है उससे तरह इसको भी spray किया दाता है पेपर पेकाल इसको इसको spray किया रहता है यह जो अगर आप कुछ second के लिए आप जो प्रिंट आउट है उसको अगर आप रप करना चाहिए तो अपने हाथों से आप इसको क्या कर सकते है उसक से लिया आप इसको टाइम देंगे ताकि वो ड्राइब हो जया जो जो बैजर पिंटर इसके भी पर मिनिट स्पीड होती है पेज पर मिनट करते हैं देखें वहां पर यह वह वो करेक्टर था तोट मैटकस में छीख टीट थी कि एतने इत्य के अंदर करता है यहां पर फिंटर लेजर बै। उन टू शैबर मिनुक पर मिनेट लेजर जबन के लेजर बहुत सारे फे स्काहिए. फिर इसमें जो सबसे बड़ा डिस एड़ाइज है किस के अंदर इन्जेट प्रिंटर के इसकी जो इंक है वो किस के अंदर होती है वह कुद करता है और वह लिकविड फांडे होती है और उसमें यह है कि अगर आप विसाल की तो पर आप एक न्यू आपने विसाल की तपर इंग जेट प्रिंटर पर चेस किया खरीदा और फिर उसको यूज नहीं कि इस्तेमाल नहीं किया 15 डेस वन मंथ तून मंथ आपने इसको छोड़ दिया उसकी जो एंक है वो क्या हो जाए श्ताइब यह पूआट ऑ posiz है कि जीड़ फिर ट्राइब के किस के लिए होजाए फिर बाद फिर यहह वाट मं फ़र यह अरॉज्छर ये मंती और वी क्वार्ड समone क्वार्ड बाद अबने काप अधर रखार जो है प्रिंटर को यूज सर्व करेंगे ताकि वो ट्रीट इलेक्टिक रचर्ज डैए ड्राइप ना होने पाए ड्राइप लगा तो आपको कार्टिज यूजडिस हो जाएगी आपको नए कार्टिज खरिगने पड़ेगी आपको अरे फिल तर्फिल ना next हमारे पस جे है बीका है plotters हमारे पस क्या है push करेंगे कि topic आज हम complete कर लें बस एक दो खनी last slide है plotter हमारे पस एक output device है जो क्या करता है यह हमारे लिए hard copy output produce करता है it also produce hard copy output यज्परोटीश क्वार्टीश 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 डिध क्वार्टीश झाल झाल प्लाटल के हमारे पास आउटकूड डिवाईस है, आटकॉपी आउटकूड ग्राफिक्स इसमें हम प्रिंट कर सकते हैं, मैंने आपको याद हो, आपको एक पता था, कि हमारे पास एक सौफ्टेर उतर से कहते हैं, आटकेंड, एक कैंड इसको कहा जाता है, या आटकेंड इस काँड इसको एक एड भी कहते हैं, या एक सकार्वट आटकेंड, तो यह हमरे पास एक सौफ्टेर है, आपको याद हो, मैंने काता है, इसके निदर क्या होते हैं, ड्राइंग बनाए जाता है, या मैप्स बनाए जाता है, ठीक है, अब जारी बत वो नक्षे वो नहीं कर सकते हैं, उसके लिए हमें एक खास किसम के स्पेशल डिवाइस की जुद्ध परतिया, इसको प्लाटर करता है, ठीक है, आज कल वो बड़ी-बड़ी बनाफ्लेक्स वगरा जो है, वो भी आपको बैनर वगरा जो नज़र आते हैं, वो भी इसी डिवाइस के जिरे स वाःतफ से प्रिंट किया जाते है, अब इस पर यादा एक निज़र ऑफिगण हो उसके जए हो लिए, इसकंपे बड़ी शीट हो किसा एट कर सकाहिए, यह इसको तो मैं क्या सबस्ते हैं, वह अब बागिए इसके जिरे कल परतीशल जिए लो अगरा है, वह लिए कह दुवाइस है। इसमें जभॉत जवेंसे पैंस și आज करने ऐब सुवकिती है। यह नहीं होता है। जगह और यहां पर मतलिफ्स प showc dépl़ होता है। इसका एक आम होता है, जो यहां से पन उठाता है, पिक करता है और यहां पर आकर उसको ड्राप करता है, यह दूसरा पन उठाता है, पिर यहां पर ड्राप करता है, यह पूरे शीट के उपर पही होता है, और यह जो इस पर शीट लगा दिया जाती है, और आटोमेटिक यह ज पर आज़ग आपने हवां सेटे पह जए भर में आपके पास स्वेकर हमें को सा सब्सक्रेश करें हमा उनल उसको साहीं है २॥ so by this we have finished our chapter number two also सब्सक्राइब करेंगे इसका थर्ड चेप्टर हम स्टार्ट करेंगे इसकी मैं आपको पहले की कहा था सारी के सारे वीडियो जो है एक टेक के जो चैनल है इसके अपलोड़िट है अब से कोई टॉपिक मिस हो गया हो आप वहां से उस वीडियो को दोबारा प्ले करके देख स सकते हैं सुन सकते हैं डाउनूड भी कर सकते हैं लिए 17押 से आपका एक्जैम स्टार्ट हो रहा है इंजीर ने इसके समिट कर आवगारह likely इसके आपको अंगये